hello dear friends, आप देख रहे हैं allstudyeasily channel. आज हम पढ़ेंगे बोर का परमाणु मॉडल। ये बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, ये हर एग्जाम में ये क्वेश्चन आता ही है, ठीक है ना। तो देखिए बोर का परमाणु मॉडल क्या है। सन 1913 ईस्वी में नील बोर ने रदरफोर्ड के परमाणु मॉडल में मैक्स प्लैंक के क्वांटम सिद्धांत को लगाकर रदरफोर्ड मॉडल की कमियों को दूर किया और एक दूसरा परमाणु मॉडल दिया जिसे बोर का परमाणु मॉडल कहते हैं। तो ये परिभाषा है। ये क्वेश्चन आपका 3 नंबर का बनता है, जिसमें आपको डायग्राम भी बनाना होता है और इसकी डेफिनेशन भी लिखनी होती है, मतलब इसके बारे में बताना भी होता है, सिद्धांत लिखना पड़ता है आपको। अब देखिए ये एक परमाणु है। बोर ने कहा था कि परमाणु में कई कक्षाएं होती हैं, ठीक है ना। ये एक परमाणु है, बोर ने कहा था इसमें कई कक्षाएं होती हैं। अब देखिए इसमें कितनी कक्षाएं हैं, 1 2 3 4, इनको कहते हैं कक्षा। ओके, ये है कक्षा, तो यहाँ पे हम लिख देते हैं कक्षक लिखो या कक्षा लिखो। और देखिए ये जो गोल गोल सर्कल्स हैं ना, ये होते हैं इलेक्ट्रॉन। इन्हें क्या कहा जाता है? इलेक्ट्रॉन। इलेक्ट्रॉन इन कक्षाओं में गति करते हैं, ठीक है। गोल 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 क्या है ये, इसमें गति करते हैं। और परमाणु के बीच में क्या होता है, ये नाभिक होता है। परमाणु के बीच में क्या है, प्लस का साइन है जो, ये होता है नाभिक। इसमें धनायन पाए जाते हैं, ठीक है ना। ये गोल है जो, ये होता है आपका नाभिक और इसमें धनायन पाया जाता है। और परमाणु के कक्षक हैं जो, इनकी ऊर्जा क्या है, अलग-अलग होती है। और इनके कक्षाओं की संख्या भी क्या है, अलग-अलग होती है। देखिए यहाँ पे 2 है, यहाँ पे 8 होंगे, यहाँ पे 16 होंगे। तो इनकी क्या है, कक्षाओं की संख्या भी अलग-अलग होती है। और इन कक्षाओं के अलग-अलग नाम भी हैं। देखिए यहाँ पे कक्षाओं के नाम, ये जो फर्स्ट है इसका नाम है के, सेकंड वाली का नाम है एल, थर्ड वाली का नाम है एम और फोर्थ वाली का नाम है एन। तो ये इनके कक्षाओं के नाम हैं। फिर उन्होंने बताया कि इस कक्षाओं में इलेक्ट्रॉन गति करते हैं और उसकी ऊर्जा में क्या होता है, परिवर्तन होता है। जब परमाणु बाहर से ऊर्जा मिलती है, जब परमाणु को क्या है, बाहर से ऊर्जा मिलती है, तो अपनी कक्षा को वो छोड़कर, तो ये अपनी कक्षा को छोड़कर क्या करता है, दूसरी कक्षा में चला जाता है। ये यहाँ से दूसरी कक्षा में चला जाता है।
और यह क्या है, परमाणु की अवस्था उत्तेजित कहलाती है। ये क्या कहलाती है, परमाणु की उत्तेजित अवस्था कहलाती है। और ये इलेक्ट्रॉन क्या करता है, जब ये इस कक्षा से इस कक्षा में आता है तो ये कुछ सेकंड के लिए वहाँ रहता है, दस की घात माइनस आठ सेकंड के ही लिए यहाँ रुकता है, इससे ज़्यादा नहीं रुकता और फिर वह अपनी कक्षा में वापस चला जाता है। ठीक है, तो देखिए एक बार मैं और आपको एक्सप्लेन कर दे रही हूँ। देखिए ये एक परमाणु है, इसमें कई कक्षाएं पा जा, पाई जाती हैं, वन टू थ्री फोर। ठीक है, इन कक्षाओं के नाम हैं के एम एल एन, चाहे के एल एम पढ़ो या ऊपर से पढ़ो। ठीक है, इसमें इलेक्ट्रॉन गति करते हैं। ये जो बीच में सेंटर है इसको नाभिक कहा जाता है, इसमें धनायन पाए जाते हैं और ये कक्षाएं कहलाती हैं। इनको अलग-अलग नाम दिए गए हैं। ठीक है, और जो और देखिए जब परमाणु को बाहर से ऊर्जा मिलती है तो क्या है, वो दूसरी कक्षा में जंप कर देता है, यानी कि कूद जाता है। और ये यहाँ पे ज़्यादा देर तक नहीं रुकता, ओनली दस की घात माइनस आठ सेकंड तक यहाँ पर रुकता है, फिर वो पुनः अपनी कक्षा में चला जाता है। तो ये था बोर का परमाणु मॉडल। आप इसका स्क्रीनशॉट ले लो। और आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लो। आप लोग वीडियोस देखते हैं बट आप लोग चैनल सब्सक्राइब नहीं करते, तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक करें, कमेंट करें। और आपको इंग्लिश के चाहिए हैं लेसन्स तो मैंने वीडियो में लिंक डाल दिया, आप वहाँ से देख लीजिएगा। तो वहाँ पे आपको नाइन्थ का, इलेवेंथ का, टेंथ के इंग्लिश के लेसन्स भी मिल जाएंगे। Thank you.